Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप यू कि आप सभी अच्छे होंगे। और आज हम लोग करेंगे class two English NCERT book का यूनिट वन। ठीक है, यूनिट वन में हम लोग करेंगे chapter one, first day at school. तो इसके word meaning and question answer मैंने पहले की वीडियो में करवा रखे हैं और इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर के कुछ extraquestion करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है टिक द करेक्ट ऑप्शन, जो सही ऑप्शन होगा उसके सामने टिक करना है। ठीक है, फर्स्ट है this poem is about before he goes to school on the first, मतलब कि जो ये पोएम है, ये कविता है, ये इस बारे में, किस बारे में है? इस बारे में है कि यहाँ फर्स्ट ऑप्शन है व्हाट अ चाइल्ड थिंग्स, मतलब कि बच्चे की क्या थिंग्स है या फिर बच्चे के क्या एक्सपीरियंस है, experiences of a child, a wonderful child या नॉन ऑफ दिस, इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं। तो ये पोएम, ये पोएम किसके ऊपर है? फर्स्ट जब बच्चा पहले दिन स्कूल जाता है तो वो क्या सोचता है, मतलब कि थिंग्स के ऊपर है उसके, व्हाट अ चाइल्ड थिंग्स। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है, इसके सामने टिक करेंगे। ठीक है, बी है the child wonders if his teacher will look like his, मतलब कि जो बच्चा है वो अपने टीचर के बारे में क्या सोचता है कि वो कैसे दिखाई देंगे। फर्स्ट ऑप्शन है पपी, मतलब कि जो उसका पपी है उसके जैसे। सेकंड ऑप्शन है मॉम और ग्रैंड, मतलब उसकी मम्मी और दादी जैसे, या फिर उसके फ्रेंड्स जैसे। फोर्थ ऑप्शन है उसके नेबर जैसे। तो इसका आंसर क्या है? मॉम और ग्रैंड, मतलब कि बच्चा जो है अपने टीचर के बारे में सोचता है कि जो उसकी टीचर होंगी वो उसकी मम्मी और उसकी दादी की तरह दिखेंगे। यस, सेकंड वाला ऑप्शन सही है। ठीक है, सी है what is the full form of mom, तो आपको बताना है कि मॉम की फुल फॉर्म क्या होती है। फर्स्ट ऑप्शन है मदर, सेकंड ऑप्शन है फादर एंड थर्ड ऑप्शन है माउथ। तो मॉम की जो है फुल फॉर्म क्या होती है? मदर। फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है, इसके सामने टिक करेंगे। सी है what is the full form of grand, अब आपको बताना है कि ग्रैंड की फुल फॉर्म क्या होती है। फर्स्ट ऑप्शन है ग्रैंडफादर, सेकंड ऑप्शन है grandmother and third option है आंट। तो ग्रैंड की जो है फुल फॉर्म क्या होती है? ग्रैंड मदर। सेकंड वाला ऑप्शन सही है, इसके सामने टिक करेंगे। ठीक है, अब डी है which pet does the child, मतलब कि जो चाइल्ड था, जो बच्चा था, उसके पास कौन सा पेट था। फर्स्ट ऑप्शन है कैट, सेकंड ऑप्शन है पपी एंड थर्ड ऑप्शन है फिश। तो जो बच्चा था उसके पास कौन सा पेट था? पपी। सेकंड वाला ऑप्शन सही है, इसके सामने टिक करेंगे। ठीक है, ई है who has written the poem, मतलब कि जो पोएम है ये किसने लिखी है? एलन फिशर या फिर एलियन मैथियास। ठीक है, एलियन मैथियास ने लिखी है, ये एलन फिशर ने लिखी है। तो इसका फर्स्ट वाला ऑप्शन सही है, एलन फिशर ने लिखी है ये पोएम। ठीक है, तो आपको ये समझ में आ गए होंगे। आप क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स, अब आपके ये फिल इन द ब्लैंक्स हैं। फर्स्ट है the child wonders if his dash will be as his classmate, मतलब कि बच्चा जो है किसके बारे में सोचता है कि उसकी और क्लासमेट से अच्छी होगी। तो किसके बारे में सोचता है? अपनी ड्राइंग के बारे में। यहाँ पर लिखेंगे हम ड्राइंग।
ठीक है, the child wonders if his drawing will be as his classmates. ठीक है, तो बच्चा सोचता है कि जो उसकी ड्राइंग होगी वो उसकी क्लासमेट जैसी होगी। सेकंड है the child is worried because it is his dash day at school. मतलब कि बच्चा जो है क्यों चिंतित है? क्योंकि उसका स्कूल का कौन सा डे है? फर्स्ट डे है। ठीक है, बच्चा इसलिए चिंतित है कि उसका स्कूल का the child is worried because it is his first day at school. मतलब कि बच्चा इसलिए चिंतित है क्योंकि उसका स्कूल का फर्स्ट डे है। ठीक है, थर्ड है the child wonders whether his teacher would look like his dash grand. मतलब कि बच्चा जो है क्या सोचता है, जो उसकी टीचर होंगी वो उसकी ग्रैंड और किसकी तरह दिखेंगी? मॉम। ठीक है, यहाँ पर हम लिखेंगे mom. The child wonders whether his teacher would look like his mom और मतलब कि बच्चा सोचता है कि जो उसकी टीचर होंगी वो उसकी मम्मी और उसकी दादी की जैसे दिखेंगी। ठीक है, फोर्थ है the child's pet is, मतलब कि बच्चे का पेट कौन था? पप्पी था ना, यहाँ पर हम लिखेंगे puppy, P U double P Y puppy. तो आपको फिल इन the blank समझ में आ गए होंगे। अब क्वेश्चन है write T for true and F for false. मतलब कि जो ट्रू होगा उसके लिए टी लिखना है और जो फॉल्स है, जो गलत है, उसके लिए एफ लिखना है। फर्स्ट है the child wonders how his first day will be in the school. मतलब कि बच्चा जो है अपने फर्स्ट डे के बारे में सोचता है स्कूल के लिए। यस, ये ट्रू है, टी लिखेंगे। बी है the child wonders if his teacher will look like his father. मतलब कि बच्चा सोचता है जो उसकी टीचर होंगी वो उसके पापा के जैसे दिखेंगे, नहीं, वो मॉम और ग्रैंड के जैसे सोचता है कि जो उसकी मम्मी और उसकी दादी होगी उसके जैसे दिखेगी। ये फॉल्स है। सी है the child wonders if his classmates will stare at him. मतलब बच्चा सोचता है कि क्या उसके क्लासमेट जो होंगे वो उसको घूरेंगे। यस, ट्रू है। ठीक है, तो आपको ट्रू फॉल्स भी समझ में आ गए होंगे। अब क्वेश्चन है add I N G to make new words. मतलब कि यहाँ पर मैंने दे रखा है जैसे डब्ल्यू ओ आर के work plus I N G, तो आपको क्या करना है, इससे वर्ड बनाना है। तो जैसे वर्क प्लस I N G क्या बन जाएगा? वर्किंग। ठीक है, बी है start plus I N G starting, S T A R T I N G starting. ठीक है, सी है स्लिप प्लस I N G, तो क्या बन जाएगा? स्लीपिंग। ठीक है, डी है P play plus I N G playing, and E है G G O go plus I N G going. तो आपको ये क्वेश्चन आंसर अच्छे से समझ में आ गए होंगे और आपको क्या करना है, इनको अच्छे से नोट डाउन करना है और फिर लर्न करना है। ओके, और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Thank you so much.